हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Princewood Education में। आज की इस क्लास में हम आपको मैथ्स का टॉपिक वैन हिले के ज्यामितीय चिंतन के स्तर के बारे में बताएंगे। Van Hiele levels of geometrical thinking. तो इसमें हम क्या बताएंगे, पहला है चाक्षुषीकरण, इसको लेवल ज़ीरो कहते हैं। क्या है ये, क्या है लेवल ज़ीरो। उन्होंने कितने लेवल दिए हैं, उन्होंने तीन लेवल दिए हैं, जिसमें जो ज़ीरो लेवल क्या है, चाक्षुषीकरण। इस स्तर पर बालक ज्यामितीय आकृतियों को उनके दिखावट या भुजाओं के आधार पर वर्णित और वर्गीकृत करता है। मतलब उसने अगर तीन भुजाओं वाली आकृति देखी तो वो समझ जाएगा यह त्रिभुज है। तीन भुजाओं वाली जो आकृति है उसको त्रिभुज कहते हैं, चार भुजाओं वाली आकृति है उसको चतुर्भुज कहते हैं। तो इस तरह से क्या होता है कि चाक्षुषीकरण में वह यह जान पाता है, जो लेवल ज़ीरो है उसमें वह स्तर का बालक, इस स्तर का बालक वह यह जान पाता है कि अगर तीन भुजाओं वाली आकृति है तो उसे त्रिभुज कहेंगे, चार भुजाओं वाली आकृति है तो उसे चतुर्भुज कहेंगे। ठीक है, तो इस स्तर पर बालक ज्यामितीय आकृतियों को उनके दिखावट या भुजाओं के आधार पर कि वो दिख कैसे रही हैं और उनकी कितनी भुजाएं हैं उसके आधार पर वो जानता है कि यह त्रिभुज है और यह चतुर्भुज है। वह इसके बारे में कुछ भी नहीं जानता, वह सिर्फ उनकी भुजाओं को देख करके यह पता लगाता है कि यह त्रिभुज है और चतुर्भुज है। ठीक है, नेक्स्ट है विश्लेषण, इसको लेवल फर्स्ट कहते हैं। लेवल फर्स्ट में क्या होता है कि इस स्तर पर बालक ज्यामितीय आकृतियों को उनके गुणों के आधार पर वर्णित कर लेता है तथा उनका चित्र भी बना लेता है। मतलब उसको गुण पता चल गए कि त्रिभुज में तीन भुजाएं होती हैं और तीनों भुजाओं का जो योग होता है 180 डिग्री होता है। तो इस तरह से क्या करता है बालक, उनके गुणों को भी जान लेता है। सबसे पहले लेवल फर्स्ट, लेवल जीरो में उसने क्या किया, जो चाक्षुषीकरण था, ठीक है, उसमें उसने क्या किया, उसमें उसने ये किया कि जो आकृतियां बन रही थी, भुजाएं जो बन रही थी, तीन भुजाएं बन रही थी तो उसको देखकर पता कर रहा था कि त्रिभुज है, चार भुजाएं बन रही थी तो उसको पता कर रहा था कि ये चतुर्भुज है। लेकिन विश्लेषण में क्या होता है, लेवल जब फर्स्ट में आता है तो वो ये पता करता है कि उनके गुण क्या-क्या हैं, वो तीन भुजाएं हैं उसकी, उसके कोणों का योग कितना होता है, तो उनके गुणों के बारे में भी जान जाता है। विश्लेषण, विश्लेषण में उनके गुणों के बारे में भी जान जाता है। ठीक है, तो लेवल ज़ीरो में उसने सिर्फ उसकी आकृतियों को देखा कि उसकी भुजाएं कितनी हैं, ठीक है, और विश्लेषण में उसने क्या किया, उनके गुणों के बारे में भी जाना। लेवल टू क्या है, अनौपचारिक निगमन। अनौपचारिक निगमन में क्या होता है कि भाषाई आधार पर विभिन्न आकृतियों को परिभाषित कर लेता है, कि जो भाषाई आधार पर जो विभिन्न आकृतियां हैं उनको परिभाषित भी कर लेता है। पहले उसके गुण के बारे में उसने जाना विश्लेषण में, अब इसको परिभाषित भी ढंग से वो परिभाषित कर लेता है।
समानता असमानता बता लेना, उसकी समानता भी बता लेता है और असमानता बता लेता है, मतलब उनमें डिफरेंस भी बता लेता है कि तीन भुजाएं वाली आकृति जो है वो तीन भुजाएं इसमें होती हैं और चतुर्भुज में चार भुजाएं होती हैं, उनमें समानता भी बताना है, उसमें असमानता भी बताना है, वो सब बता लेता है। सूत्र याद कर लेना, उनके जो फॉर्मूले होते हैं, जैसे त्रिभुज के जो फॉर्मूले होते हैं कि हाफ आधार इंटू ऊंचाई, ठीक है, ऐसे ही क्या बोलते हैं कि चतुर्भुज के जो फॉर्मूले होते हैं, आयत के फॉर्मूले होते हैं, इन फॉर्मूलों को भी इनमें याद कर लेता है अब, परंतु सिद्ध नहीं कर पाता है। जो फॉर्मूले होते हैं, सूत्र होते हैं, उनको याद तो कर लेता है अनौपचारिक निगमन में, जो लेवल टू है उसमें याद तो कर लेता है, समानता असमानता भी बता लेता है, लेकिन सिद्ध नहीं कर पाता है। यह किसमें होता है? यह उच्च प्राथमिक स्तर पर विकसित होता है। उच्च प्राथमिक स्तर क्या हुआ? जो सिक्स टू एट्थ होता है उसमें जो अनौपचारिक निगमन है उच्च प्राथमिक स्तर पर विकसित होता है। उसमें सूत्र तो याद कर लेता है लेकिन उसको प्रूव नहीं कर पाता है। उसने सबसे पहले क्या कि भाषाई आधार पर विभिन्न आकृतियों को परिभाषित कर लिया, परिभाषित करना वो सीख जाता है, सूत्र याद कर लेता है, समानता असमानता बता लेता है, लेकिन उनको सिद्ध नहीं कर पाता है। अब चौथा क्या है? औपचारिक निगमन, जिसको लेवल थ्री कहते हैं। लेवल थ्री में क्या करता है? तर्कपूर्ण तरीके से बालक विभिन्न आकृतियों के परिभाषाओं का निर्माण स्वयं कर लेता है। मतलब उसमें तो उसने याद की थी परिभाषाएं कि सबकी परिभाषाएं क्या है, इसमें क्या होता है वो तर्कपूर्वक परिभाषाओं का निर्माण स्वयं कर लेता है, तर्कपूर्वक परिभाषाओं का निर्माण स्वयं कर लेता है। मतलब अब उसको याद करने की जरूरत नहीं है, अब वो तर्क के आधार पर समझ समझ जाता है कि जो परिभाषाएं हैं वो किस तरह से डिफाइन की गई हैं, ठीक है। प्रमेय उपप्रमेय में संबंध बनाकर उन्हें सिद्ध कर लेता है। जो थ्योरम्स थ्योरम्स होती हैं उनको क्या करता है, उनको सिद्ध करना भी उसको आ जाता है, और जो फॉर्मूले होते हैं उसे कैसे बनाए गए हैं, कहाँ से आए हैं फॉर्मूले, उसके बारे में भी उसको पता चल जाता है। जबकि जो अनौपचारिक निगमन था उसमें फॉर्मूले वो याद तो कर लेता है लेकिन वो सिद्ध नहीं कर पाता, और औपचारिक निगमन जो होता है उसमें फॉर्मूले जो होते हैं, थ्योरम्स होती हैं, उनको क्या करता है वो सिद्ध भी कर लेता है। और यह कौशल जो होता है वो दसवीं स्तर पर विकसित होता है। और जो अनौपचारिक निगमन था वह उच्च प्राथमिक स्तर, मतलब जो सिक्स टू एट्थ होता है उसमें विकसित होता है। पहला क्वेश्चन है इसमें, प्राथमिक स्तर के बच्चे दी गई आकृतियों को उनकी दिखावट के आधार पर वर्गीकृत करने के योग्य हैं। मतलब उनको आकृति दिखाई गई, तीन भुजाओं वाली आकृति, चार भुजाओं वाली आकृति, पांच भुजाओं वाली आकृति, छह भुजाओं वाली आकृति उनको दिखाई गई और उनसे पूछा गया, दिखाया गया उनको कि ये आकृति बताइए, ये आकृति क्या है, इस आकृति को क्या कहते हैं। तो बच्चों ने दिखावट के आधार पर उसको वर्गीकृत किया। तीन भुजाओं वाली आकृति होगी उसको त्रिभुज कहेंगे, चार भुजाओं वाली आकृति को चतुर्भुज कहेंगे, और जो पांच पांच भुजाओं वाली आकृति उसे पंचभुज कहेंगे। इसके आधार पर आपको यह बताना है कि वैन हिले के अनुसार वह किस स्तर पर है। तो वह किस स्तर पर है? मानसिक चित्रण स्तर, मतलब चाक्षुषीकरण स्तर पर है। और लेवल कौन सा है? लेवल जीरो है, ठीक है, लेवल जीरो है जिसमें दिखावट के आधार पर वह बताते हैं कि यह किस आकृति का है, ठीक है।
आपका आंसर हो जाएगा मानसिक चित्रण स्तर या चाक्षुषीकरण, इसे लेवल जीरो भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा चार की इकाई चतुर्भुजों को समझना, चतुर्भुज के कोण योग, गुणधर्म से संबंधित मुख्य परिणाम कागज मोड़ने के क्रियाकलाप द्वारा परिचित कराए गए हैं और उसके पश्चात इन गुणधर्मों पर आधारित अभ्यास भी दिए गए हैं। इस स्तर पर कोणों के गुणधर्म का प्रमाण नहीं दिया गया है। प्रमाण नहीं दिया गया मतलब उनको सिद्ध नहीं किया गया है, क्योंकि कक्षा छः के विद्यार्थी इस समय वैन हिले के किस स्तर पर हैं, मतलब उन्होंने चतुर्भुज को समझाया है अच्छे से, उसके गुणधर्म बताए हैं, उसके गुण बताए हैं, क्रियाकलाप करके भी दिखाया कि जो चतुर्भुज होता है वो किस तरह से बनता है, ठीक है। उन गण उन गुणधर्मों के आधार पर, उनके गुणों के आधार पर अभ्यास कार्य भी दिए हैं, लेकिन उनके जो प्रमेय होती हैं, थ्योरम्स होती हैं, उनको सिद्ध नहीं किया है। वो पूछ रहा है जो कक्षा छः के विद्यार्थी हैं इस समय वैन हिले के किस स्तर पर हैं। तो मैंने आपको पहला लेवल पढ़ाया था चाक्षुषीकरण जीरो, जो लेवल जीरो था वो क्या कराया था, चाक्षुषीकरण। लेवल वन जो था वो था विश्लेषण, लेवल टू था अनौपचारिक निगमन, लेवल थ्री था औपचारिक निगमन, ठीक है। जीरो से स्टार्ट होते हैं तो कितने हो गए अपने पास, लेवल थ्री। हमने बताया था अनौपचारिक निगमन था, उसमें समानता असमानता बता तो लेते हैं, सूत्र याद भी कर लेते हैं, परंतु उन्हें सिद्ध नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और यह उच्च प्राथमिक स्तर पर विकसित होता है, मतलब छः से आठ। तो आपका जो आंसर है वो क्वेश्चन में ही छुपा हुआ है कि कक्षा छः के विद्यार्थी इस समय वैन हिले के किस स्तर पर हैं, तो अनौपचारिक स्तर, अनौपचारिक निगमन पर लेवल टू पर हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कक्षा छः की बात की गई है पहली बात। दूसरी बात इसमें कहा गया है प्रमेय को सिद्ध नहीं किया गया है, मतलब प्रमाण उसका नहीं दिया गया है। तो जब प्रमाण नहीं देंगे, सिद्ध नहीं करेंगे, तो कौन सा स्तर हो जाता है, लेवल टू हो जाता है, अनौपचारिक निगमन हो जाता है। तो इस तरह से जो वैन हिले के ज्यामितीय चिंतन के स्तर थे वो यहाँ पर हमारा कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट टॉपिक कराएंगे। बीएड एंड CTET की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।